दोस्तों, जंतर मंतर पर देर रात पुलिस और पहलवानों की झड़प के बाद पहलवानों ने कह दिया है कि वो मेडल जो वो देश के लिए जीत कर लाए थे अब उन्हें लौटा देंगे। दोस्तों, कल देर रात पहलवानों के साथ delhi police की झड़प हो गई। इस झड़प में कुछ रेसलर्स को चोट भी आई है। वहीं vinesh phogat के भाई दुष्यंत का सिर फूट गया है। इस पूरी घटना के बाद अब पहलवानों का कहना है कि क्या यही दिन देखने के लिए हम देश के लिए मेडल जीत कर लाए थे? इससे अच्छा तो कोई पहलवान कभी देश के लिए मेडल लाता ही नहीं, जिस तरह का व्यवहार अब सरकार उनके साथ कर रही है।
भूषण तो इतने कांड कर रहा है, वो घर में मजे से सो रहा है बेड पे। हम एक वो तख्ते के वो जो काट के बढ़ रहे हैं, जो भी बन रहे हम लेके आ रहे हैं सोने के लिए, उसमें भी इनको वक्त सो जाओ मर जाओ, मारना ही है तो वैसे ही मार दो, मारने के लिए तैयार है। इतनी इतनी इज्जत गिराओगे क्या? हम अपनी मान सम्मान की लड़ाई लड़ रहे हैं, इसी दिन देखने के लिए मेडल लेके आए तो मैं, मैं चाहूंगी कि देश का कोई खिलाड़ी मेडल ही ना लेके आए कभी। इतनी दुर्दशा कर रखी है हमारे यहाँ पे।
अपने भाई को जख्मी हालत में देखकर vinesh phogat भी बहुत रो रही थी। उन्होंने कहा कि बृजभूषण नेशनल टीवी पर बात कर रहे हैं कि कैसे उन्होंने महिला पहलवानों को पकड़कर गले लगाया है। उन्होंने नाम का भी खुलासा किया है। अगर लाइव टीवी पर वो ऐसी बात बोल सकते हैं तो आप अंदाजा लगा लीजिए कि वो कैमरे के पीछे क्या-क्या करते होंगे। विनेश ने delhi police को एक लेटर लिखकर शिकायत भी की है। पुलिस पर धमकाने, जानलेवा हमला करने और भद्दी गालियां देने का आरोप लगाया है। vinesh phogat का दावा है कि एक पुलिस वाले ने शराब के नशे में उनके भाई से बदतमीजी की है। उन्हें और उनकी बहन संगीता फोगाट को धक्का भी दिया है। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि जिस तरह का व्यवहार उन लोगों के साथ हुआ है उसके बाद वो अपने मेडल लौटा देंगे। उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा है कि जिस तरह का व्यवहार उन लोगों के साथ हुआ है उसके बाद वो अपने मेडल लौटा देंगे और वो ये भी नहीं चाहती कि कोई भी पहलवान देश के लिए अब मेडल जीत कर लाए। दोस्तों, डब्ल्यूएफआई अध्यक्ष बृजभूषण पर एक्शन के लिए जंतर मंतर पर पहलवान लगातार धरना दे रहे हैं। अब तक भाजपा सांसद बृजभूषण पर कोर्ट के आदेश के बाद दो एफआईआर तो दर्ज हुई हैं, पर यौन शोषण का आरोप लगने के बावजूद अभी भी वो अपने पद पर बने हुए हैं। उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं हुआ है। वहीं जो पहलवान पिछले 10-12 दिन से जंतर मंतर पर लगातार अपने न्याय की मांग कर रहे हैं, उनके साथ पुलिस के ऐसे रवैये से पहलवान बेहद दुखी हैं। इस खबर में इतना ही। आप ये खबर Ulta Chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।